Hello students, prepare IAS coaching के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। विश्लेषण सीरीज जिसमें हम न्यूज़ को एनालाइज करते हैं, किसी न्यूज़ आर्टिकल की पूरी समीक्षा करते हैं और यूपीएससी के हिसाब से और पीसीएस के हिसाब से उसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को आपको समझाते हैं। उसके अंतर्गत आज जो हमने टॉपिक लिया है वो है अंडरस्टैंडिंग डार्क पैटर्न्स। ये न्यूज़ है हिंदू की। डार्क पैटर्न्स को लेकर के गवर्नमेंट ने एक डायरेक्टन, डायरेक्शन जारी किया है, डायरेक्टिव जारी किया है, उसी को लेकर ये एनालिसिस थी। तो आपको हम आज डार्क पैटर्न के बारे में बताएँगे, क्या होता है और कैसे होता है, ये समझाने की कोशिश करेंगे। ठीक है, पहले आसान भाषा में समझिएगा, फिर टेक्निकल लैंग्वेज में बात करते हैं। देखिए, डार्क पैटर्न वो होता है कि जब आप किसी भी ई कॉमर्स साइट पर या किसी बड़े प्लेटफॉर्म पर, जैसे फेसबुक, गूगल, इस तरीके के बड़े टेक साइट पर, साइट पर या ई कॉमर्स साइट पर जाते हैं, तो वो कुछ ऐसी प्रक्रियाओं को या कुछ ऐसे स्टेप्स को फॉलो अप करते हैं जिसकी वजह से आप उनको, उनका सामान खरीदने के लिए बाध्य हो जाते हैं और वो गलत तरीके से आपको प्रभावित करते हैं। ये प्रभावित करने की जो प्रक्रिया है और इसके लिए जो तरीके हैं उन्हीं को डार्क पैटर्न कहा जा रहा है। ये बिल्कुल आसान लैंग्वेज में बात है। ठीक है, तो अब इसको टेक्निकल लैंग्वेज में देखिएगा। They are the interfaces designed to deliberately deceive users in favor of a business. ठीक है, they, uh, these manipulative elements are money driven, sneaky, intentional and forced. ध्यान रखिएगा, ये फोर्स भी करते हैं। ठीक है, तो एक तरीके से ये बिजनेस टैक्टिक्स है जिसमें आपको कुछ भी करने के लिए साइट बाध्य करती है, वो आपकी, आपको पता भी नहीं होता और वो आपको बाध्य करते रहते हैं। ठीक है, तो हुआ क्या है कि भारत में जो डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स है, ठीक है, और advertising standards council of India है, उन्होंने एक ज्वाइंट कंसल्टेशन निकाला है रिगार्डिंग द डार्क पैटर्न. ठीक है, इसलिए इसके बारे में न्यूज में थी और यही एनालिसिस थी। तो आपको डार्क पैटर्न, एक्चुअली गवर्नमेंट कोशिश ये कर रही है कि डार्क पैटर्न्स के विरुद्ध वो अपने uh, कुछ सेफगार्ड्स जारी करें जिससे कस्टमर के हित प्रभावित ना हो। तो uh, जैसे अच्छा आपको मैं एक आसान सा एग्जाम्पल दे, देता हूं। आपने देखा होगा यूट्यूब, ठीक है, जिस पे आप देख भी रहे होंगे ये वीडियो। तो जब आप यूट्यूब जैसे ही ऑन करते हैं, लॉग इन करते हैं, वो यूट्यूब प्राइम और क्या बोलते हैं उसको, यूट्यूब का एक विशेष सा चैनल है ना जिसमें ऐड नहीं होता, ऐड फ्री वाला पोर्शन होता है, उसके लिए वो बार बार आपको भेजते रहेंगे, भेजते रहेंगे, भेजते रहेंगे, आप स्किप भी नहीं कर पाएंगे, वो बार बार आता रहेगा, है ना, ज्वाइन दिस, ज्वाइन दिस। तो ये क्या है, ये डार्क पैटर्न का एक एग्जाम्पल है। ठीक है, अब आते हैं कि डॉग पैटर्न के तरीके क्या क्या होते हैं, ठीक है। मेजरली तेरह तरीके होते हैं, मैंने कुछ आपको डिस्कस किए, जैसे नंबर वन है डिस्गाइज्ड एड्स, ठीक है। ये कुछ ऐसे प्रचार हैं जो आपको प्रचार की तरह नहीं होते, कंटेंट की तरह दिखाई देते हैं, ठीक है ना। और पेज में इस तरीके से रखे जाते हैं जिससे आपको लगे कि सामान्य तौर पर एक इंफॉर्मेशन दी जा रही है, लेकिन वो वास्तव में ऐड होते हैं, ठीक है। जब आप न्यूज़पेपर वगैरह ऑनलाइन पढ़ेंगे तो आपको दिखाई देगा, उसमें आपको लगेगा कि ये कोई न्यूज़ है कि ये वाली दवाई खाने से उसके बाल गिरने बंद हो गए, but the thing is exactly ये हुआ कि वो प्रचार था, लेकिन वो छुपा हुआ सा प्रचार था, डिस्गाइज्ड एड था जो आपको पता नहीं चला, ठीक है। इसी तरीके से दूसरा जो स्टेप होता है, दूसरा जो तरीका होता है वो होता है कंफर्म सेविंग सेमिंग का, ठीक है। कंफर्म शेमिंग का मतलब समझते हैं कि आपसे बार बार ये पूछा जाएगा, okay are you sure you are doing going to do this, है ना, are you sure to going to do this. तो वो एक तरीके से uh, आपको बार बार कंफर्मेशन करवाएगा, जिससे आप बार बार जब बाहर निकलने की कोशिश करेंगे तो आपको बुरा फील होगा। तो एक तरीके से हम्म, जो आप सजेस्टेड ऑप्शन जो वो करवाना चाह रहा है वो अगर आप नहीं कर रहे हो तो बार बार आपसे कंफर्मेशन माँगता रहेगा और तब तक माँगता रहेगा जब तक आप उसको कंफर्म नहीं कर देंगे कि हमें नहीं करना है, ठीक है। तो इस तरीके से ऑप्ट आउट करने का ऑप्शन नहीं होता, वो बार बार कंफर्मेशन लेता रहता है, इसी को कहते हैं कंफर्म शेमिंग। एक और होता है बेट एंड स्विच, ठीक है। इसमें क्या होता है कि यूजर जो है वो सेलेक्टेड सेलेक्ट करना चाहता है एक स्पेसिफिक ऑप्शन, लेकिन होता रहता है उसके साथ कुछ और ही चीजें, ठीक है ना। इससे क्या होता है कि आप कंफ्यूज हो जाते हैं, फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं और डिससेटिस्फाइड हो जाते हैं, ठीक है। तो मतलब आप चाहते हैं कि हमें ये करना है, लेकिन वो कुछ और ऑप्शंस आपको देता चला जाता है, ठीक है। तो इसको कहते हैं bait and switch. Hidden costs, आपने देखा, आपने प्रोडक्ट खरीदा, प्रोडक्ट की कॉस्ट कुछ थी, जब आप उसको कार्ट में गए और खरीदने गए तो पता चला उसकी कॉस्ट कुछ और हो गई। क्यों? क्योंकि उसमें बहुत सारी हिडन कॉस्ट होगी, ठीक है। ये भी एक तरीका है, आपको दिखाया गया ऑन पेपर या ऑन फ्रंट में कि ये तो बहुत सस्ता है, लेकिन जब आप उसको खरीदते हैं तो पता चलता है अच्छा उसमें ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट ही इतनी ज़्यादा है, ठीक है। मैंने अभी दो तीन दिन पहले देखा, आप एक धूप बत्ती थी, उसका एक मैंने ऑर्डर करने के लिए कोशिश करी, तो वो धूप बत्ती का कॉस्ट था फोर्टी रुपीज़, ठीक है, और उसका डिलीवरी चार्ज था वन एटी रुपीज़। अब आप सोचिए कि फोर्टी रुपीज़ की चीज़ खरीदने के लिए वन एटी रुपीज़ का डिलीवरी चार्ज है और वो मार्केट में दिखा रहा है, मतलब इन फ्रंट दिखा रहा है फोर्टी रुपीज़। तो आप क्यों समझ रहे हैं ना, उसमें इतनी हिडन कॉस्ट है, वो बहुत सारी एक्स्ट्रा कॉस्ट को छुपाए रखते हैं, ठीक है। वो दिखाएँगे कि शॉपिंग फ्री है, क्लीनिंग फ्री है, कन्वीनियंस फी है, इस तरीके से बहुत सारी फी करके वो लेते रहेंगे आपसे, ठीक है।
तो ये भी चीज़ होती है। फिर एक और चीज़ होती है फ्रेंड स्पैम। फ्रेंड स्पैम का मतलब ये होता है कि आपके फ्रेंड, आपके पास एक छोटा सा पॉपअप आएगा कि आपके फ्रेंड ने ये खरीद लिया, आपके फ्रेंड ने ये ऑप्ट आउट किया है, आपके फ्रेंड ने ये किया और आपको इनवाइट किया है करने के लिए, आप भी इसको कनेक्ट कर लीजिए। तो इस तरीके से वो चीज़ें आपको बार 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 आएगा, ये क्लेम करते हुए कि आपके फ्रेंड ने आपको इनवाइट किया है ये करने के लिए, ये स्पेसिफिक सर्विस लेने के लिए, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होगा। यहाँ तक कि ऐसा भी होगा कि आपके फ्रेंड ने कभी ऐसी चीज़ के लिए साइन अप भी नहीं किया होगा, लेकिन आपके पास ऐसे ईमेल्स और पॉपअप्स आते रहेंगे। ये भी एक तरीका होता है। इसी तरीके से है बास्केट स्नीकिंग, ठीक है। बास्केट स्नीकिंग का मतलब ये होता है कि आपके बास्केट में कुछ एडिशनल चीजें वो जोड़ते चले जाएँगे, प्रोडक्ट एंड सर्विसेज जोड़ते चले जाएँगे, ठीक है, जिसमें आपकी कंसेंट नहीं लेंगे, ठीक है। तो आपने देखा होगा कि आपने कुछ खरीदा, कहेंगे उसमें उसमें इतने का इंश्योरेंस भी आपका ऐड हो गया, इतने की वो चीज़ भी ऐड हो गई। तो वो क्या है कि बास्केट में ही आपके परचेज बास्केट में ही चीज़ों को ऐड कर देंगे। इसी तरीके से एक और तरीका होता है फॉल्स अर्जेंसी का। फॉल्स अर्जेंसी का मतलब आपको बताएँगे कि विद इन 59 सेकेंड्स ये ये आइटम खत्म होने वाला है, आपको ये डिस्काउंट चाहिए तो इतने सेकंड में ले लीजिए, नहीं तो बंद हो जाएगा। तो बेसिकली क्या है कि ये सब तरीके होते हैं जिसके माध्यम से एक कस्टमर को डाइवर्ट किया जाता है और उसे अपने कंपनी अपने मन का प्रोडक्ट खरीदवाती है या उसको उसी में आ, मतलब एंगेज रखती है और लेना चाहती है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है आज की जब ई मार्केटिंग और ई टेली कम्युनिकेशन और ई कार्ट वगैरह का ज़माना है, तो डार्क पैटर्न को आपको बेहतर समझना होगा और इससे रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं उनको समझनी होगी। आपको ये भी ध्यान रखना होगा कि जैसे यूरोपियन यूनियन है, वहाँ पर बहुत हैवी फाइन लगाया गया था गूगल पर, है ना, अमेजन पे लगाया गया। अमेजन वाले में जो अमेजन प्राइम है ना, उसमें क्या हुआ था कि अमेजन प्राइम में आप जब भी कभी करें तो अनसब्सक्राइब करने का बड़ा ही ट्रिकी ऑप्शन था, मतलब अनसब्सक्राइब होता ही नहीं था। तो इसलिए यूरोपियन यूनियन पे बहुत हैवी फाइन लगाया। तो ये डार्क पैटर्न्स हैं आप जिससे स्किप नहीं कर सकते और ये ई कॉमर्स साइट्स और हैवी टेक कंपनीज इसको इस्तेमाल करती हैं। तो आज का विश्लेषण में हम केवल यही एक पॉइंट करेंगे, कल हम लोग अगेन और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को कवर करेंगे। Thank you.